30,000 रुपीज के आसपास में पाफोमेंस किंग फोन है आईको नियो 7 प्रो और उसी प्राइस के आसपास में कैमेरा किंग फोन है विवो भी 27 इसलिए तो बहुत सारे दोस्त कन्फियूस है एक दोनों फोन लेकर आज इस वीडियो में दोनों फोन के भी इस डिटेल और यह पर देख सकते हो बहुत ही जल्दी एफोन मेरे पास आजाएगा उसके बाद आपको डीटेल कॉम्पेर वीडियो मिलेगा यह जो वीडियो है सिर्फ प्रस्विगेशन कंपरेशन है चलिए दोस्तों कंपरेशन शुरू बात करता हूँ दोनों फोन की डिस्प्ले से देखो यार दोनों फोन का डिस्प्ले का साइज तो सेम रखा है 6.78 इंच, Full HD+, AMOLED पैनल के साथ दोनों फोन आ रहा है, दोनों फोन में HDR10+, 120Hz का refresh rate भी है, दोनों फोन में अब FullView डिस्प्ले का मज़ा ले सकते हो लेकिन IQ का फोन आता है, Flat डिस्प्ले के साथ भीवो का फोन आता है, Curve डिस्प्ले के साथ, तो आपको पहला डिसाइड करना होगा, आपको कौन सा डिस्प्ले फोन लेना चाहिए, क्या Curve डिस्प्ले या Flat डिस्प्ले, क्योंकि दोस्तों दोनों फोन का डिस्प्ले में जो स्पेसिफिक असान है, उस सेम है, और Quality भी सेम आता है, बात अगर आप जाना गेम खिलते हो, आपको चाहिए एक ऐसा फोन जो कभी भी हैंग ना करें, हीटिंगा इस्प्ले ना मिले, तो आपको आईकू के साथ जाना चाहिए, ऐसे भी कैमेरा के लिए एक किंग जो हो जाता है, भी वो भी 27, ऐसे फोन की पीछे की तरब जो सारा मेग 12 MP पिक्सल मिलता है, make app के साथ आईकू भी आता है, अर फ्राय मृ जो फॉन का फिफिट्टी मेगा kangativ क घृच्साल ने मेधा इसिपले प्लेगा अब जाते हो जब आप फोटो कीचोंू कि फोटो में अच्छा कालार एच्छा डीटेलिंग आए वीडयो रेकोर्डिंग करने के टाइम अच्छा वाटरफोकस मिले मिले दोस्तों आपको फीब के साथ जाना चाहिए वीबो का फोन को माना चाहता है विपो का फोन को माना जाता है पाफुमिंस टेंग पोन ऐसी डिजाइन की तरह देखे रहा है इस बार मुझे तो लग रहा है आई कुसे बिल्टर फोन है भाई भी वो पहले से इसमें कर्व डिस्प्ले मिल रहा है एस विसका जो फ्रेम है वो पॉली कर्मित बना हुआ है पीछी की तरफ एजी ग्लास बेक मिलता है जिसमें मैट फिनिसिंग है इसके पीछी की तरफ प्रिम्यम फिल्ट देता है पीछे की तरह प्रैस और फिंग अर्पिन का निसान भी नहीं आता है लेकिन फोन थोड़ा भारी होने की वज़े से दिखजायर में यह फोन मार रखा जाता है ऐसे भी दूनों फोन हाल फिलर में एंडरो 13 पर रान हो रहा है और दूनों फोन मे बोगी अच्छाचा features भी मिल जाएगा दूनों फोन में अब SD कार को यूज नहीं कर पाओगे दूनों फोन में 3.5 मोडियो जख नहीं है दूनों 5G फोन है multiple 5G bands का support भी है दूनों फोन की speaker की बात क्या जाये तोस्तों यह पर IQ का phone आता है dual studio speaker के साथ हीवो का phone आता है single speaker के सा अगर आपको चाहिए फर्स चाजर के साथ साथ अच्छा बैटरीवे का phone तो IQ का phone आपके लिए सबसे अच्छा रहाएगा ऐसे भी दूनों फोन का बेस बेरिंस स्टार्ट होता है 8GB 120 8G फेरिंस से और प्राइस की बात क्या जाये तो IQ का phone आपको 35,000 लुपिस में मिलेगा म उजबाट आफार की बात कर रहरो और घबो का phone उजबाट आफार में आपको 33,000 लुपिस में मिलेगा चलिए दोस्तों आप सीदी सी बात करते हैं यह दूनों फोन से कौन सा phone बेस्ट है और कौन सा फोन आपको लेना चाहिए पहला तो आपको डिसाइड करना होगा आप बढूर है अगर आपको चाहिए को जिसका डिजाइन खुबशुरत रहे जिसमें कवड़ दिस्पलै मुले एक कैमेरा अच्छा रहे तो आपके लिए तो सब्सक्राइब मेरे निर्स के सबसे आईकू बेस्ट हो रहा है आपके निर्स के सबसे कौन सा फोन बेस्ट है आप मुझे जूरू बतातीजिए क्योंकि सबका ओपिनियन तो अलग-अलग होता है मुझे पुरी उमीद है आपका डाउट मैंने क्लियर करती है अगर आपको अच्छा लगाए सब्सक्राइब बहुत जल्दी मेरे पास आइकून यह सविन प्रो आज आएगा सब कुछ वीडियो आपको मिलेगा तो देखना चाहते हो तो हमारे साथ बने रहे है